Hello and welcome to all, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए, कल ड्राइवर का पेपर हुआ था, तो कल तो पेपर सही से मिल नहीं पाया था, बहुत धुंधला आया था। आज भी पेपर का जुगाड़ हो ही गया है, है ना, लेकिन पता नहीं कोई है है ना, उसमें वाटा वाटा मार्क लगा हुआ है, तो मैं लाओ भाई करवा देते हैं, वरना सब यही कहेंगे सर दुनिया आपका करवा रही है सोल्यूशन लेकिन आप नहीं करवा रहे हैं। फिर मैं आपसे कह रहा हूँ, जब मैंने आपको पेपर बता दिया है पहले से ही, क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, क्या नहीं करना है, कोर्स दे दिया था मैंने आपको पहले से ही, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। नॉर्मल सी स्टैटिक जीके आ रही है, बिल्कुल स्टैटिक जीके, पूरा सिलेबस भी नहीं आ रहा सही से, स्टैटिक वाला पार्ट आ रहा है। चलिए पहला क्वेश्चन आपको देखना है। ऐसे ही क्वेश्चन आपका ग्रुप सी का बनेगा, क्योंकि स्टेनो का पेपर देखने के बाद एक अंदाज़ा आपको मिल जाना चाहिए कि पेपर कैसा बनेगा। कह रहा है पहला क्वेश्चन अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति, मैंने आपसे कहा था कि आधुनिक इतिहास पढ़ के जाइएगा तो नॉर्मल सी बात है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के मुख्य नेताओं की पहचान कीजिए। लिखा गया है ज्योतिबा राव फूले। आपको पता है ज्योतिबा फूले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, है कि नहीं। तो इनका संबंध तो आपका अठारह सौ सत्तावन क्रांति से है नहीं, तो ए वाला हमको काट देना है। रानी लक्ष्मीबाई ने कहाँ से लड़ा था? तो आप मानते हैं रानी लक्ष्मीबाई झांसी और ग्वालियर से लड़ रही थी, झांसी और ग्वालियर से संबंध था। इसके बाद बिरसा मुंडा, आप जानते हो मुंडा विद्रोह आपने सुना होगा, झारखंड से संबंधित है, और ये जनजाति विद्रोह है, ना कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विद्रोह है। तो ये क्या है? जनजाति विद्रोह है। तात्या टोपे लक्ष्मीबाई का साथ दे रहे थे, और ये आपका ग्वालियर में भी थे, और ये आपका है ना कानपुर में भी थे। और कानपुर में किसके यहाँ पर? नाना साहब के कमांडर इन चीफ थे। नाना साहब के क्या थे बच्चे? कमांडर इन चीफ थे, यानी सेनापति थे, है ना। और कानपुर में नेतृत्व कौन कर रहा था? नाना साहब कर रहे थे। यानी कि ई हो जाएगा, डी हो जाएगा, बी हो जाएगा, ए नहीं बी, डी और ई इसका सही आंसर है। क्लास चल गई कि नहीं चल गई है? हाँ, थोड़ा सा पहले आ गया हूँ मैं, है ना। मैंने लगाया था आपको साढ़े छः बजे का और आ मैं गया हूँ पहले। हाँ चल तो गई है, लेकिन आपका आ, वो नहीं आ रहा अभी। चलिए बाद में देख लेंगे। अच्छा, जल्दी आने पे लोग नहीं आते हैं क्या? जब मैं देर में आता हूँ तभी तुम लोग आते हो टाइम पे हैं। चलो कोई बात नहीं, फटाफट से आंसर बता देते हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गई। तो आंसर क्या होना चाहिए था? बी, डी और ई होना चाहिए। बी, डी और ई आंसर होना चाहिए। कहीं पे लिखा हुआ है, हाँ बी है, डी है और ई है। बी डी ई आंसर है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बी डी ई हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अरे क्या हो रहा है भाई, अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, भारत में इनमें से कौन सा मंदिर सबसे पुराना है? सबसे पुराना मंदिर, यानी कि अगर आपको मैंने कहा था अगर आप वंश याद कर लेंगे कौन सा वंश किसकी राजधानी क्या कैसा है। राज राजेश्वर जो मंदिर है मेरे प्यारे बच्चे, राज राजेश्वर जो मंदिर है वो चोल राजा ने बनवाया था। और चोल राजा आप जानते हो, चोल चेर जो पांड्या हैं वो आपको गुप्त काल के बाद यानी गुप्तोत्तर काल के बाद मिलेंगे। बात समझ आ रही है? यानी कि आपको ये जो चोल साम्राज्य है ये आपको दसवीं ग्यारहवीं सदी में आपको देखने को मिलेगा, है ना। और इसको कहते हैं ब्रह्मदीश्वर मंदिर। क्या कहते हैं मेरे प्यारे भैया? इसको कहते हैं ब्रह्मदीश्वर मंदिर। यहाँ पर अगर आपको हल्की सी बस इतनी नॉलेज होती कि कौन सा वंश कब आया था आपका हो जाता, है ना। अब जगन्नाथ मंदिर आपने पता है ययात केसरी ने बनवाया था, है ना। जगन्नाथ कह रहा हूँ, है ना, जगन्नाथ नहीं, लिंगराज मंदिर ययात केसरी ने बनवाया था। इसको, है ना, चामुंडुंग ने बनवाया था, चामुंडुंग ने बनवाया था। बात समझ आ रही है। और इसके बाद ये भी आपका क्या है, ग्यारहवीं सदी के आसपास का मंदिर है। लिंगराज मंदिर भी आपका दसवीं ग्यारहवीं सदी के आसपास का है, ययात केसरी ने बनवाया था, ययात केसरी ने बनवाया था, है ना। लेकिन दशावतार मंदिर जो देवगढ़ झांसी में है, जो दशावतार मंदिर आपका कहाँ पर है, देवगढ़ झांसी में है, है ना, या ललितपुर में है, ये आपका गुप्त काल का मंदिर है। कौन सा मंदिर? गुप्त काल का मंदिर है। यानी ये मान के चलिए कि छठवीं शताब्दी में बना है। ये कौन शताब्दी में बना है, है ना, छठवीं शताब्दी लगभग मान के चलिए पाँच सौ ईस्वी में बना है। ये कब बना है? पाँच सौ ईस्वी में। तो आप सिंपल सी बात है, ये सारे आपके नए हैं। सबसे पुराना कौन सा हो जाएगा? दशावतार मंदिर हो जाएगा। सबसे पुराना मंदिर कौन सा हो जाएगा? दशावतार मंदिर हो जाएगा। मौर्यों ने बनवाया था। महीप तुम्हारा हो गया दिमाग खराब। दशावतार मंदिर मौर्यों ने बनवाया था, हमने लिखवाया है तुमको ऑफलाइन क्लास में, ऑफलाइन क्लास में लिखवाया ना गुप्त काल के मंदिर कौन कौन से हैं, है ना। शिव का भूमरा वाला मंदिर, पार्वती मंदिर, नचना कुठार मंदिर, है ना, कानपुर का भीतरगांव मंदिर, दशावतार का देवगढ़। हाँ, आप डिलीट करने से कुछ थोड़ा ना हो जाएगा, पढ़ तो लिया ही हमने, आना क्लास में बताऊंगा। अगला क्वेश्चन नंबर दो हो गया। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? कह रहा है यू एन ओ की भाषा पूछी, पूरी स्टैटिक जी के फंसी हुई है, ठीक है, पूरी स्टैटिक जी के है। यू एन ओ की भाषा क्या है आपको पता है? यू एन ओ में जो परमानेंट मेंबर हैं वो कौन कौन से हैं? अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना, फ्रांस और रशिया, है ना। अब इनकी भाषा होगी अमेरिका और ब्रिटेन में क्या बोलते हैं? कहेंगे अंग्रेजी बोलते हैं। चीन है तो चाइनीज हो जाएगा, फ्रांस है तो फ्रांसीसी हो जाएगा, है ना, और रूस है तो रशियन हो जाएगा, है ना, रशियन हो जाएगा। तो बचे कौन जैसे छह भाषाएं हैं, तो दो और बचेंगी, एक बचेगी अरबी और एक बचेगी स्पेनिश, एक बचेगी अरबी और एक बचेगी स्पेनिश। सिंपल सी बात है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो जीते थे ना अलाइड फोर्सेस, उन्हीं को रखा गया था, आपको ये तो बात पता ही है।
चेंज कर लें क्या कलर इसका? हाँ, तो सिंपल सी बात है, जर्मनी तो दुश्मन था तो जर्मनी काट दो, इटली भी दुश्मन था भैया, जर्मनी जापान और इटली जब दुश्मन थे तो इनको कैसे यूएनओ में शामिल कर सकते हैं? तो बचेगा सिर्फ एक, अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश। तो इसका आंसर हो जाएगा अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश। ठीक है, तीसरा हो गया। अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन। देखो कह रहा मुगल शैली। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए जो मुगल शैली है है ना, इसमें जो कह रहा चित्रकारी, जो मुगल पेंटिंग है वो किसकी है? तो आप कहेंगे मुगल, जो मुगल शैली है, जो पेंटिंग है वो तीन चीज़ों की शैली है, भारतीय शैली, भारतीय शैली, इस्लामी शैली और फारसी शैली। समझे ना, जो मुगल चित्रकला की शैली होती है वो तीन शैली का मिश्रण है, है ना, भारतीय शैली, इस्लामी शैली और फारसी शैली, इन तीनों का मिश्रण है। अब क्या क्या रहा है, स्वदेशी थीमों और शैलियों का डैश थीमियों और शैलियों के साथ मिश्रण है। अफ्रीकी कहाँ लगाएंगे, अफ्रीकी अफ्रीकी यूरोपीय काट दो, बचेगा सिर्फ पर्शियन, खत्म हो गया। पर्शियन मतलब ईरानी, सिर्फ पर्शियन बचेगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरा। अरे आपको पता ना मुगलों की रा, मुगलों की राज दरबारी भाषा क्या थी? फारसी थी। दिल्ली सल्तनत की राज दरबारी भाषा क्या थी? फारसी थी। तो चित्रकला का शैली, चित्रकला शैली का मिश्रण क्या होगा? अफ्रीकी होगा क्या? अफ्रीकी से मोरक्को का निवासी इब्न बतूता आया था, बाकी कोई आया था क्या? नहीं आया था। यूरोपियन से, यूरोपियन तो बहुत बाद में आएंगे, पेंटिंग पहले बनना शुरू हो गई थी, तो कैसे हो जाएगा? Persian is the right answer. हल्का सा दिमाग लगाना था, हल्का सा दिमाग लगाना था और आंसर खुद मा खुद आ जाता। कह रहा पृथ्वी की सतह पर एक ठंडी वायु की परत है, इसके ऊपर एक गर्म वायु की परत है। ठंडा गर्म ठंडा गर्म ठंडा गर्म, ये क्या है, है ना, टेम्परेचर इन्वर्जन है, तापीय प्रतिलोमता है। क्या है? तापीय प्रतिलोमता है। बात समझ आ रही है, क्या है? तापीय प्रतिलोमता है। सिंपल सी बात है, प्रतिलोमता मतलब इन्वर्स। बात समझ आ रही है? ठंडी गर्म ठंडी गर्म, टेम्परेचर में हो, किसी चीज में हो, बात समझ आ रही है। तापी क्या है? प्रतिलोमता है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, उनके प्राकृतिक निवास स्थान से बाहर प्रजातियों का परिरक्षण, है ना, यानी कि आप समझ लीजिए कि कह रहा है कि किसी किसी जो जिसका जो निवास होता है उसको अगर बाहर जाके उसका अगर रक्षण किया जाए तो उसका हम लोग क्या करते हैं, तो करते हैं बहिर्स्थानिक संरक्षण। क्या करते हैं? बहिर्स्थानिक संरक्षण करते हैं। क्या करते हैं? बहिर्स्थानिक संरक्षण करते हैं। यदि उसी स्थान पर रखा जाता तो स्थानिक संरक्षण हो जाता। कहाँ पे क्या दिक्कत आई आपको? पेपर में दिक्कत तो नहीं आई ना? कहना नहीं कि दिक्कत आई है। करा जल मंडल में क्या होता है भैया? जल मंडल में जल होता है। जल मंडल में क्या होता है? जल मंडल में जल होता है, और कुछ होता है क्या? रेडियो ऊर्जा किसमें होती है? रेडियो ऊर्जा में होती है। अरे यार लगा लो ए का थ्री लगा लो, आंसर हो जाएगा। पीछे नीचे ढूंढ लो, ए का तीन कहीं लगा लो, आपका आंसर हो जाएगा। ये लो ए का तीन लगा दिया, आंसर हो गया, यानी तीसरा वाला इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला, अब इसमें भी कोई कह देगा, इसमें भी कह देगा हाय बाप रे बाप कितना कठिन पेपर बनाया था, पूछा था जल मंडल में क्या होता है तो लोग जल नहीं लगा पाए थे। ऐसा मत करना भाई, कष्ट हो जाएगा, कठिन ना करना, है ना। भूपर्पटी मंडल में क्या होता है, मिट्टी और चट्टानें होती हैं, क्रस्ट में क्या होती है, चट्टान होती है, तो बी का टू लगा सकते थे तो भी हो जाता, ए का थ्री तो बी का टू ये भी हो जाता, ठीक है। इंग्लिश में भी क्वेश्चन बोलिए, हाँ अभी बोल रहे हैं इंग्लिश में क्वेश्चन, इसको हम करा देते हैं, है ना, फिर हम दे देंगे आपको, आप अपना कर लीजिएगा, है ना, टेलीग्राम पे भेज देंगे हम भी। क्या कह रहा है, कह रहा है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कब शुरू की गई थी, बताइए। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कब शुरू की गई थी? एक क्वेश्चन पूछा गया प्रधानमंत्री जन धन योजना कब शुरू की गई थी, प्रधानमंत्री जन धन योजना कब शुरू की गई थी? अब इन दोनों का आंसर बताओ, दोनों का आंसर बताओ। प्रधानमंत्री जन धन योजना कब शुरू की गई थी और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कब शुरू की गई थी? देवरिया प्रॉपर्टीज, बेटा थोड़ा सा पढ़ने में ध्यान लगा लो, है ना, इंग्लिश हिंदी के चक्कर में ज़्यादा ना पढ़ो, गड़बड़ा जाओगे, ठीक है। हाँ बताओ बेटा, वो आ गया कि नहीं आया? आ गया, ठीक है, ठीक बेटा, ठीक। हाँ सबका आंसर आ गया। <coughs> सर व्यूज़ कम क्यों है? अरे सबका पेपर नहीं था ना यार, ये वाला सबका पेपर होता तो कोई दिक्कत नहीं थी। हाँ बिल्कुल, मैथमेटिक्स आपका बिल्कुल सही है भैया। जब कोविड नाइन्टीन आया था, जब कोविड नाइन्टीन है ना, जब कोविड नाइन्टीन आया था तभी तो सबको अन्न बांटने की बात हुई थी। तो अन्न बांटने कब गया था? दो हज़ार बीस में, दो हज़ार बीस में, सिंपल सी बात है, है ना। और प्रधानमंत्री जनधन योजना अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह, ये क्वेश्चन था पेपर में। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा उत्तर भारत में शीतकाल में वर्षा होने का मुख्य कारण क्या है? तो नॉर्थ इंडिया में जो ठंडी में वर्षा होती है वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, वेस्टर्लीज का इफेक्ट पड़ता है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस मतलब कि पश्चिमी विक्षोभ, क्या? पश्चिमी विक्षोभ, ठीक है। अगला करा कि बताइए मैंगो शावर कहाँ पर होती है? केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में होती है। केरल कर्नाटक में पूरी पूरी हो जाएगी, हाँ, और तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में हो जाएगी। तो आपका आंसर क्या लगा देंगे, कहीं लिखा हुआ है केरल और कर्नाटक। अगला क्वेश्चन देखो, यू एन ओ द्वारा वर्णित S D G, S D G total कितनी है? सत्रह। टोटल एस डी जी कितनी है? तो कहेंगे सत्रह। और हमने आपको इकोनॉमी में सत्रह के सत्रह याद भी करवाई है ट्रिक से। तो इसका जो आंसर वो क्या है, इसका जो आंसर वो क्या हो जाएगा? सत्रह, सत्रह।
जहां पर डाउट हो हमसे पूछ लेना, ठीक है, जहां पर डाउट हो हमसे पूछ लेना। कह रहा है कि इनमें से कौन सा भारतीय उपग्रह है? इनसैट बिल्कुल सही है, इंडियन नेविगेशनल सैटेलाइट सिस्टम सही तो है। कल्पना वन मेटसेट का नाम ही कल्पना कर दिया गया है, सही है। I R S बिल्कुल सही है, ये भी है। स्पुतनिक, स्पुतनिक हमेशा रूस का होता है, स्पुतनिक कहाँ का होता है? रूस का होता है। और एजूसेट, एजूसेट भी हमारे ही है, ठीक है ना। तो आप लोग डी वाला काट लो, डी वाला काट लो, डी वाला काट लोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। डी डी जहां लिखा है वहां वहां काट दो, ये काट दो, ये काट दो। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे लिखा है ए बी सी ई, क्या लिखा है? ए बी सी ई लिखा हुआ है, ए बी सी ई लिखा हुआ है। अब देखो जो ये ऑप्शन है वही ये ऑप्शन है, A B C E B A C E, इनमें से कोई भी एक लगा दो, आंसर सही है। तो इस क्वेश्चन में गड़बड़ी है, इस क्वेश्चन में क्या है मेरे बच्चे? इस क्वेश्चन में गड़बड़ी है। क्या है? इस क्वेश्चन में गड़बड़ी है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन में क्या है? गड़बड़ी है, ठीक है। तो इसमें से दोनों ऑप्शन सेम सेम है, दोनों ऑप्शन क्या है? सेम है, कुछ भी लगा दो। ए बी सी ई, देखो ए भी लिखा है, बी भी लिखा है, सी भी लिखा है, ई भी लिखा है, सब है ना। तो ये क्वेश्चन गड़बड़ है, तो इसमें कुछ भी आंसर लगा दो, इसमें सबको एक नंबर मिल जाने वाला है। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जो जनसंख्या घनत्व है सबसे ज्यादा था? तो जनसंख्या घनत्व है किस कितना? तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। और सबसे ज्यादा कहाँ का था? बिहार का था, फिर बंगाल का था, और फिर केरला का था, है ना। और केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली का था सबसे ज़्यादा, बिहार से भी थोड़ा सा ज़्यादा। तो बिहार दिल्ली का दे लेते हैं, तो बिहार दिल्ली में कोई आंसर है? दिल्ली है, दिल्ली है तो, है ना। नानी गई दिल्ली, वहां से लाई बिल्ली, बिल्ली ने मारा पंजा। और चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा क्रिमिनल, एक होता है सिविल, यानी कि आप देखेंगे एक होता है सिविल और एक होता है क्रिमिनल, ठीक है। एक होती है दीवानी और एक होती है फौजदारी। तुम्हारा किराएदार तुम्हें किराया नहीं दे रहा है तो सिविल कोर्ट में जाना है, विवाह विच्छेद कराना है, विवाह संबंधित कोई है तो सिविल कोर्ट में जाना है, है ना। तो सिंपल सी बात है, हम लोग जान जाएंगे यहाँ पर क्या है कि चोरी, जो चोरी, किराया संबंधित, तलाक, हत्या, तो चोरी क्या है I P C के तहत आएगी, हत्या भी और उत्पीड़न भी। तो ए, डी और ई ये दोनों किस में जाएंगे? ये जाएंगे दीवानी में। ये किस में जाएंगे? दीवानी में जाएंगे। ये किस में जाएंगे? दीवानी में जाएंगे, ठीक है ना। ये जाएंगे दीवानी में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या लगा देंगे? ए, डी और ई। ए डी ये कहाँ पर है? ये लिखा है ए डी ई, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन सोलवा कह रहा है कि निम्न में से ऐसे कितने पांच हैं जिनके तुरंत बाद तीन और या चार आता है, है ना, और उनके ठीक पीछे जिनके तुरंत बाद तीन या चार आता है किंतु उनके ठीक पीछे आठ अथवा नहीं नौ नहीं आता है, है ना। तो भाई देखते हैं ऐसे कितने पांच है। पहले तो पांच पांच देख लो, पांच ये है, पांच ये है, पांच दो है, दो है, दो है, ठीक है, दो है, ठीक है, ऑप्शन चार होगा, दो है इसका आंसर, ठीक। ये नौ वाला नहीं लेना था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे पाँच है, पाँच के बाद ठीक नौ है ये, ठीक है, समझ गए, दो होगा। कह रहा है डिक्शनरी को ये ये कहा जाता है, फिर कह रहा है ऑर्डिनरी को क्या क्या कहा जाएगा। तो कर लो भाई, डी को क्या कह रहा है, एक कह रहा है, तो यहाँ पे ओ को क्या कह रहा है, है ना। अरे इसको इसको देखना है, जो जो डिजिट ये लिखी है वही इसको करना है। तो देख लो भाई, ओ कहाँ पे लिखा है, एक दो तीन चार पाँच, छठवें नंबर पे, एक दो तीन चार पाँच, छठवें नंबर पाँच से शुरू होना चाहिए, सब पाँच पाँच पे हैं, है ना। तो भाई तुम्हें खुद ही कर लो, ठीक है। ये एक काम करो, आर का देख लो, आर का क्या है, आर का क्या है, आर का है आठ, तो यहाँ पे आर का है आठ, ये काट दिया, ये आंसर हो गया पाँच आठ, खत्म, ए हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा ए। अरे भाई डी जो ओ है, ओ ओ यहाँ पर है, है ना, एक दो एक एक दो तीन चार पाँच छठवां, एक दो तीन चार पाँच और छठवां, यानी ओ का है पाँच, ओ का क्या है पाँच है। इसके बाद कह रहा आर का क्या होगा, तो आर कहाँ है, वाई के पहले आर है, यहाँ आठ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि यहाँ पाँच आठ हो गया। बात समझ में आ रही है? हाँ, ए होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट कह रहा दो सौ पच्चीस फिर एक सौ छियानवे। देखिए दो सौ पच्चीस किसका वर्ग होता है, पंद्रह का। इसका ये किसका वर्ग होता है, चौदह का। तो यानी कम हो रहा है, तो यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पर आएगा एक सौ उनहत्तर, जो कि किसका होगा, तेरह का। फिर ये किसका है, बारह का, ग्यारह का, दस का, तो एक सौ उनहत्तर आएगा, चौथा चौथा ऑप्शन है इसका, ठीक है। अगला, पुरा से क्या आशय है? पुरा का मतलब क्या है, amnesty, providing urban amnesty in rural areas, providing urban amenities in rural areas, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जनधन योजना अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह, बता चुका था कई बार, अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया था, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह। अगला क्वेश्चन देखो इक्कीसवां, यहाँ मुख्यालय मिलाना है, मुख्यालय एक दो मिला लो, एक दो मिला लो हो जाएगा। जैसे नाटो का मुख्यालय बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है, सार्क का मुख्यालय काठमांडू में है, इंटरपोल का लियोन्स फ्रांस में है, ओपेक का आपका वियना में है। मिला लो ना अपना, मिला लो, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, मिला लो आपका आंसर हो जाएगा। तो ए का चार बी का तीन, है ना, ए का चार बी का तीन मिला लो, कहाँ लिखा हुआ है, ए का चार बी का तीन, ए का चार बी का तीन, यही तो है ना, हाँ, ए का चार बी का तीन, ये लो, ठीक है।
ए ई पी एस से आशय क्या है? आर्कटिक क्षेत्र और अंटार्कटिक क्षेत्र में है ना प्रोटेक्शन से संबंधित है। इसका स्वालबार्ड की संधि हुई थी उससे संबंधित है। तो ए ई पी एस का फुल फॉर्म आर्कटिक आर्कटिक से होगा, आर्कटिक एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन स्ट्रेटजी, ये है, लिखा तो है। अगला विकल्प में लुप्त संख्या ज्ञात करना, लुप्त कहाँ है? ये है, है ना। जिस बच्चे का पेपर उसने सही सॉल्व किया है, चार गुणे एक करना है, है ना, फिर चार गुणे दो करना है, इसमें तीन करना है, तो इस प्रकार से अड़तालीस गुणा छः करना पड़ेगा और छः कर देंगे तो छः अड़तालीस और छः चौक चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस सौ अस्सी इसका आंसर आएगा, है ना, इसका आंसर सही आएगा। यहाँ पे गुणा है चार गुणे एक, फिर चार गुणे दो, फिर आठ गुणे तीन गुणे चार गुणे पाँच गुणे छः, ऐसे करके चल रहा है। तो इसका जो आंसर आएगा अट्ठाईस सौ अस्सी आ जाएगा, ये इसका सही आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पे बेटा इधर इधर इंग्लिश में दिया गया है, इधर जो भी है ना, इधर ये सब आपका इंग्लिश में दिया गया है, ठीक है। तो बाकी हम लोग हिंदी में भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, बाकी यहाँ पे इंग्लिश में हिंदी में दिया गया है, ठीक है। तो तेईसवां हो गया। चौबीसवां कह रहा कि प्राथमिक, जो प्राथमिक गतिविधि क्षेत्र है ना इकोनॉमी का, इकोनॉमी के जो सेक्टर हैं उससे क्वेश्चन पूछा गया है, इकोनॉमी के सेक्टर का क्वेश्चन पूछा गया। कह रहा प्राथमिक का बताइए क्या होता है? कृषि, खनन, क्या होता है भैया? कृषि और खनन होता है। तो यानी प्राथमिक का क्या हो जाएगा? कृषि हो जाएगा, खनन हो जाएगा, है ना, मत्स्य पालन हो जाएगा, कृषि, पशुपालन, खनन, यही सब तो हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा है ना, ये हो जाएगा ए सी और डी, ए सी और डी, कहीं लिखा होगा देख लीजिए, ए सी डी ये लिखा हुआ है, A C D, A C D, इसको करिए, है ना। मोमबत्ती क्या होती है, बल्ब क्या होता है, सितार क्या करता है, लाउड स्पीकर क्या करता है, है ना। ऊर्जा का परिवर्तन बता रहा है यहाँ पे। तो लाउड स्पीकर क्या करता है भाई? लाउड स्पीकर क्या करता है? लाउड स्पीकर क्या करता है? विद्युत ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा देता है, है ना। मोमबत्ती क्या करती है? रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलती है। बल्ब क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। सितार क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा, यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित होता है। तो कर लो ए तीन B one, A three B one, है ना, सी टू और डी फोर। चलो ये कर लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक बार चेक कर लेते हैं, ये कर लो। ए थ्री क्या था? A three B one C three, A three B one C आ, क्या था यार? ए थ्री, हाँ ये सी टू है ना, ये सी टू है, सी टू और डी फोर, ये है ए वाला आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। अगला अगला चलो खत्म हो गया क्या? ये आपके पच्चीस क्वेश्चन थे ना, पच्चीस हो गए क्या? हाँ हो गए, पच्चीस क्वेश्चन थे जो जीएस के यहाँ पर हो गया, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ें। अब हम लोग आएंगे हिंदी पे। हिंदी में करा परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण क्या है। परिमाणवाचक जो परिमाण बताता हो, है ना, कि थोड़ा सा दूध दे दो, है ना, सब लोग मारे जाएंगे, हम सब आएंगे, सारा अनाज दे दो, दो किलो अनाज दे दो, चार किलो अनाज दे दो, हाँ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मन अनाज। मन क्या है? क्वांटिटी है। मन क्या है? क्वांटिटी है, ठीक है ना। तो मन अनाज हो जाएगा, परिमाणवाचक है। फिर ये क्या करा, गद्यांश को पढ़ो, तो पढ़ लेते हैं, कौन सी बड़ी बात है। आदमियों की तिजारत करना मूर्ख मूर्खों का काम है। आदमियों की तिजारत करना मूर्खों का काम है। सोने और लोहे के बदले मनुष्य को बेचना मना है। लोहे सोने और लोहे के बदले मनुष्य को बेचना मना है। आजकल भाप की कलों का दाम आजकल भाप की कलों का दाम तो हजारों रुपया है, परंतु मनुष्य कौड़ी के सौ सौ बिकते हैं। मनुष्य कौड़ी के सौ सौ बिकते हैं। यार बनाने वाले ने क्या बनाया। सोना और चांदी की प्राप्ति से जीवन का आनंद नहीं मिल सकता। सच्चा आनंद तो मुझे मेरे काम में मिलता है। मुझे अपना काम मिल जाए तो स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं। मनुष्य पूजा ही सच्ची ईश्वर पूजा है। मंदिर और गिरजा में क्या क्या रखा है, ईंट पत्थर चूना कुछ भी कहो। आज से हम अपने ईश्वर की तलाश मंदिर मस्जिद गिरजा और पोथी में ना करके, अब तो यही इरादा है कि मनुष्य की अनमोल आत्मा में ईश्वर के दर्शन करेंगे। सही आदि है यही धर्म है, यही आदि है यही धर्म है। मनुष्य के हाथ ही से तो ईश्वर का दर्शन कराने वाले निकले हैं। मनुष्य के हाथ से ही तो ईश्वर का दर्शन, ठीक है। मनुष्य की मजदूरी का तिरस्कार करना नास्तिकता है। बिना काम, बिना मजदूरी, बिना हाथ के कला कौशल के विचार और चिंता किस काम के। सभी देशों में इतिहास से सिद्ध है कि निकम्मे पादरियों, मौलवियों, पंडितों और साधुओं का दान के अन्न पर पला हुआ ईश्वर चिंतन अंत में पाप, आलस्य और भ्रष्टाचार में परिवर्तित हो जाता है। जिन देशों में हाथ और मुंह पर मजदूरी की धूल नहीं पड़ने पड़ती पड़, पड़ने पाती, वे धर्म और कला कौशल में कभी उन्नति नहीं कर पाते। अच्छा ठीक। स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं होगी। स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा कब नहीं होगी? जब बहुत सारा धन मिल जाए, रोज भर पेट खाना मिल जाए, अपना काम मिल जाए। देखो स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा कब नहीं होगी? स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा हमें कब नहीं होगी? जब सभी सुविधाएं हमको मिल जाएं, बहुत सारा धन मिल जाए। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या लगाएंगे? भरपेट खाना मिल जाए। यहाँ पर क्या खाने की बात कही गई? आप ही बताओ, यहाँ पर हमको खाने की बात कही गई है क्या? यहाँ पर हमको कुछ भी खाने की बात कही गई है? नहीं कही ना। सच्चा आनंद तो मुझे मेरे काम मिलने पर आता है। मिल गया, हाँ।
है ना। तो आपने क्या, मुझे अपना काम मिल जाए तो मुझे स्वर्ग की प्राप्ति की इच्छा नहीं है, है ना। तो अगर मुझे अपना काम मिल जाए तो फिर मुझे स्वर्ग प्राप्ति की कोई इच्छा नहीं है। तो मनुष्य को स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा कब नहीं होगी, है ना। मनुष्य को स्वर्ग प्राप्ति की कब इच्छा कब नहीं होगी, जब उसको अपना क्या मिल जाए, काम मिल जाए। बिल्कुल सही है, ए सही है, हाँ ए सही है। सर करंट अफेयर नहीं आ रहा, हाँ बेटा करंट अफेयर नहीं दे रहा पेपर में, ठीक है, करंट अफेयर नहीं दे रहा तो बताओ हम क्या करें, हम फोन करके कहें तो सत्ताईस का आंसर हो गया ए, ठीक है। फिर यहाँ पे देखते हैं अट्ठाईसवां देखो, सत्ताईस के बाद अट्ठाईसवां देखो क्या कह रहा है, किसके बिना कला कौशल के विचार और चिंता व्यर्थ होती है, तो मजदूरी के बिना, मजदूरी के बिना कला कौशल के विचार और चिंता व्यर्थ होती है, तो यहाँ लगाएंगे मजदूरी, क्योंकि बाकी सबकी बात कही नहीं गई, सोना तो अलग बात कही गई है। निम्न में से किसकी प्राप्ति से जीवन का आनंद नहीं मिलता, निम्न में से किस प्राप्ति से, है ना, सोना चांदी, ऊपर किसकी बात कही गई है, सोना चांदी। तो सोना चांदी की प्राप्ति से जीवन का आनंद नहीं मिलता है। जीवन का आनंद कब मिलता है, जब आपको अपनी मर्जी का काम मिल जाए और अपनी मजदूरी करें, ये सारी चीजें कही गई हैं। मूर्खों का काम क्या है, है ना, आदमियों की तिजारत करना। मूर्खों का काम क्या है, आदमियों की तिजारत करना, है ना। भ्रष्टाचार की कोई बात ही नहीं कही गई है, भ्रष्टाचार की कोई बात ही नहीं कही गई है, ठीक है। सच्ची ईश्वर पूजा क्या है, मनुष्य पूजा। सच्ची ईश्वर पूजा क्या है, इसमें मनुष्य पूजा है। तुम लोग के कितने क्वेश्चन के आंसर करके आए हो, क्यों तुम लोग का पेपर था तो कितने करके आए हो? सब लोग बस बैठ कर, सब लोग बस बैठ कर आ, इसको छोड़ो सर, तुम्हारा दिमाग खराब है, तेरा पेपर है नहीं, लग, लग रहा है छोड़ो छोड़ो, जिसका पेपर है उसको तो एक एक क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए ना, छोड़ दो, पेपर है आज जो हुआ है, कोई मजे लेने आए हैं क्या, आंसर बताने आए हैं कि यहाँ पे बच्चे सेटिस्फाई हो जाए कि सर इसका आंसर ये हमारा सही हो गया, ये सही हो गया, ये सही। हम ही जब आंसर नहीं बताएंगे तो कौन बताएगा, छोड़ो इसको, जाओ ना तुम यहाँ से यार, है ना। अब क्या करा है, निम्न में से कल का तात्पर्य क्या है। अब देखिए यहाँ पे कल हमको पढ़ना पड़ेगा, यहाँ कल किस सेंस में दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर हमें कल किस सेंस में दिया गया है, आदमी तिजारत करना मूर्खों का काम है, सोने और यहाँ पे जीवन का आनंद नहीं मिल सकता, ये ये ठीक है, मुझे अपना काम मिल जाए, ठीक है, ये हो गया। और अनमोल दर्शन करना ही आदि है, अंत है, यही है, बिना मजदूरी के हाथ। और यहाँ पे कहीं कल शब्द लिखा गया है क्या, बताइए जल्दी से। जिन देशों में हाथ जिन देशों में हाथ और मुंह पर मजदूरी की धूल नहीं पड़ने पाती, वो कला और कौशल में कभी उन्नति नहीं कर पाते हैं। देश में इतिहास, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि कल का तात्पर्य क्या है, कल, है ना। तो कल जिसके ऊपर कल नहीं पड़ता मतलब भार नहीं पड़ता, यहाँ पे ऐसे कुछ होगा, यहाँ पे लिखा गया कहीं पे निम्नलिखित में से कल का तात्पर्य क्या है, यहाँ पे कल लिखा कहाँ पर है बच्चे, हमको बता पाओगे यहाँ कल कहाँ लिखा है, तो एक बार हम पढ़ लें। मेरे हिसाब से कल का मतलब भारी होगा, हाँ ये ये आजकल भाप की कलों का दाम तो हजारों रुपया है। आप सुनिए, आजकल भाप की कलों, यहाँ लिखा तो है है ना, यहाँ पर तो लिखा हुआ है आजकल भाप की कलों का दाम तो हजारों रुपया है। तो अब यहाँ पर इसको हमने देखा, अब यहाँ पर इसको हमने देखा, तो अब यहाँ करते हैं, अब यहाँ पे करते हैं, है ना। चलिए तो अब यहाँ पे करते हैं, आजकल कल का तो दाम जो है, कल की भाप का जो दाम है वो तो हजारों रुपया है। अब पढ़ते हैं निम्नलिखित में कल का तात्पर्य क्या है? अंश है, भार है, पुर्जा है या टुकड़ा है? अंश है कि भार है कि पुर्जा है कि टुकड़ा है? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी से, आराम से पढ़ो, आराम से पढ़ो, तुम दिमाग ना लगाओ ज़्यादा। सर कल का मतलब मशीन होता है। हाँ आदमी कहते हैं ना कल का मतलब, कहते हैं ना कल मतलब, कहते हैं कि इसका कल पुर्जा खराब हो गया है। क्या खराब हो गया है? कल पुर्जा खराब हो गया। तो यहाँ पर जो कल है वो पुर्जा से संबंधित है। आदमी कहता नहीं है, हाँ मशीन जिसे कहते हैं, मशीन, मशीन के जो वो लगे होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है नहीं बेटा पुर्जा सही इसका आंसर, टुकड़ा नहीं होगा, यहाँ पे टुकड़ा नहीं होगा। यहाँ पे कल का जो तात्पर्य है वो पुर्जा से है, ठीक है। यहाँ पे जो कल का तात्पर्य है वो पुर्जा से है, यहाँ पे लिखा गया है, क्योंकि कल का मतलब मशीन होता है। यहाँ पे लिखा गया है ना कि सोने और लोहे के बदले मनुष्य को बेचना मना है। आजकल आजकल भाप की कलों का, भाप की कलों का दाम तो हजारों रुपया है, तो भाप की पुर्जों का दाम है ना, भाप के टुकड़ों का दाम, भाप की टुकड़ों का दाम, भाप के टुकड़ों का दाम, और यहाँ पे क्या लिखा है, भाप के टुकड़े, भाप के भार का दाम, भाप के भार का दाम, भाप के भार का दाम, कल पुर्जा, भाप के पुर्जों का, ना ना, भाप के भार का दाम, ठीक है। दूसरा है ना ना ना, कल पुर्जा नहीं होगा, ठीक है, कल पुर्जा नहीं होगा क्योंकि फिट नहीं बैठ रहा है। आजकल जो भाप का भार है उसका दाम, मतलब कहने का मतलब क्या है, भाप का भार का मतलब ये है कि जो भी हम लोग चीज़ें बना रहे हैं, सोना चांदी और ये सब, इसका दाम ज़्यादा है, है ना, और मनुष्य का जो दाम है वो कम है, वो कौड़ी कौड़ी के मारे फिर रहे हैं। तो इसका जो आंसर है वो भार है, है ना, हंड्रेड परसेंट भार है। अभी मैं, हाँ यहाँ सही है बे, भार सही है, ठीक है ना। अब मैं मोहर लगा रहा हूँ, खट लग गई मोहर, भार है, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अरे भाई है ना, थोड़ा सा कभी कभी पढ़ पढ़ा जाता है, कभी कभी ठीक है, मान लिया ग्रुप सी का पेपर है तो सर आप तो उड़ा देंगे, कभी कभी कोई क्वेश्चन ऐसा आता है जो लग जाता है, ठीक है। तो कल पुर्जा होता है, लेकिन यहाँ पे कल का मतलब मशीन, लेकिन यहाँ पे पर्यायवाची नहीं पूछ रहा है, है ना। कह रहा है यहाँ पर ये कह रहा है कि जो भाई जो भाप, देखिएगा आजकल भाप की भारों का दाम या भार का दाम तो हजारों रुपया है, लेकिन मनुष्य का जो दाम है वो सौ सौ कौड़े में बिक रहे हैं।
है ना। यहाँ भार है, इसका आंसर भार है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बैन सुन्या जबते मधुर तबते सुनत ना बैन, है ना, यहाँ पर विरोधाभास अलंकार है, सिंपल सी बात है, कई बार बताया भी गया होगा। विरोध साफ साफ प्रकट पढ़ते ही विरोध प्रकट हो जाएगा। शब्द का वर्ग किस आधार पर तय होता है? उत्पत्ति के आधार पर तय होता है, अर्थ के आधार पर तय होता है, है ना, प्रयोग के आधार पर तय होता है। तो आकार के आधार पर, ऐसा तो ना है कि शब्द को आकार के आधार पर तय करते हैं, नहीं, स्वरूप के आधार पर भी नहीं तय करते हैं, है ना। यहाँ पर आपका अर्थवत्ता के आधार पर, अर्थ के आधार पर हम यूज करेंगे। सी इसका सही आंसर है, अर्थ के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, अर्थ के आधार पर, प्रयोग के आधार पर, इस प्रकार से हम लोग अर्थ शब्द का वर्ग इस प्रकार तय करते हैं, ठीक है ना। तो इसका आंसर सी है, अर्थ के आधार पर, स्वरूप के आधार पर नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। अब ये पदबंध पूछ रहा है, पदबंध पूछ रहा है तो आप समझिएगा, पद मतलब शब्द होता है। जब पद का प्रयोग हम लोग है ना वाक्य में करते हैं तो उसको पदबंध कहते हैं। जब कई सारे पद या कई सारे शब्द मिलकर एक ही चीज को दर्शाएं तो उसको अगर संज्ञा को दर्शाते हैं तो संज्ञा पदबंध, सर्वनाम को दर्शाते हैं तो सर्वनाम पदबंध, है ना। हिंदी तो महारत हासिल है। कह रहा संज्ञा पदबंध बताइए, तो देखते हैं संज्ञा, आप वहां जाकर बैठिए, <laughs> आप वहां जाकर बैठिए, तो ये लिखा है मुझे मुंबई वाली ट्रेन से जाना है। देखिएगा मुझे क्या है भैया, है ना। देखो मैंने कहा बहुत तेज बोलने वाला, सुनिएगा, मैंने कहा बहुत तेज बोलने वाला, ये क्या है? विशेषण है। ये कौन सा पदबंध है? विशेषण पदबंध है। बहुत तेज बोलने वाला लोग या बहुत तेज बोलने वाले लोग, तो ये क्या है? संज्ञा है। समझ गया ना। बस ऐसे पदबंध करते हैं। तो ए का लगा लो चार नंबर, अब ए का चार लगा लोगे तो बस आपका आंसर खटाक से बाहर आ जाएगा। ए का चार है कहीं पर, ये लिखा हुआ है, तीसरा आंसर हो गया इसका। ए का हो जाएगा चार, काम खत्म, ठीक है। ए का चार, बी का दो, सी का तीन और डी का एक, कर लेना इसका आंसर, ठीक है। रंग जमा दिया भाई तुमने तो रंग जमा दिया, रूह कपा दी, मैदान मारना, मुंह फुलाना, मुंह फूल जाता है कहते हैं यार तुम गुस्सा हो गए क्या, तो डी का वन लगा दो, कहीं पर लिखा गया है क्या, तो ये ये कट गया। इसके बाद कहते हैं मैदान मार ली, मैदान मारना मतलब विजय प्राप्त करना, सी का फोर कहीं लगा देना है क्या, ये लिखा तो है, तो ए का टू हो जाएगा, रंग जमाना, धाक जमाना, है ना, और रूह कपाना मतलब कि बहुत डराना, तो बी का थ्री, ठीक है, ए टू बी थ्री, ये हो जाएगा आपका पहला वाला, हो गया।
चलिए और कुछ है? हाँ एक सेकेंड, ये यहाँ पर भी क्वेश्चन है शायद, इसके जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर भी है, ठीक है। यहाँ तक हमने कर लिया था। इसका सैंतीसवां क्वेश्चन, सैंतीसवां क्वेश्चन देखो, कह रहा है निराशा शब्द में कौन सी संधि है। कह रहा है निराशा शब्द में कौन सी संधि है। संधि का क्लास नंबर तीन, संधि का क्लास नंबर तीन, निराशा निधन आशा, निराशा निधन आशा विसर्ग संधि है। कहाँ गया? विसर्ग संधि है ना। दुराशा दुहुधन आशा, दुष्चरित्र दुहुधन चरित्र, है ना, ऐसे तो होगा, ठीक है। निर्वासित निधन वासित या निधन वासित निर्वासित, ऐसे होता है, ठीक है। चलिए कर लेते हैं। तो यहां पर इसका आंसर क्या लगा दिया हमने, इसका आंसर हो जाएगा विसर्ग संधि, इसका आंसर हो जाएगा विसर्ग। उपसर्ग निकाला गया है, सिंपल सी बात है, इसका क्या निकाला गया है, उपसर्ग निकाला गया है। निम्नलिखित को जो सुमिलित किया जा रहा है इसमें उपसर्ग निकाला गया है। हम और कुछ और अपना दिमाग कुछ और लगा रहे थे, ठीक है। इसमें उपसर्ग निकाला गया बेटा, जो उनतालीस नंबर क्वेश्चन है इसमें उपसर्ग निकाला गया है। इसमें देखिए दुस्साहस का उपसर्ग क्या होगा, दुस होगा। दुख का क्या होगा, दु होगा। दुर्गुण का क्या होगा, दुर होगा। दुष्कर्म का क्या होगा, है ना, दुष होगा। अरे भाई सॉरी सॉरी, ठीक है, ये वाला इसका ये आंसर है। तो ए का हो जाएगा, आप करो आप करो, ए का हो जाएगा तीन, ए का हो जाएगा तीन, बी का हो जाएगा बी का हो जाएगा चार, सी का हो जाएगा एक और डी का हो जाएगा दो। ये होगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, ये है बेटा, ठीक है ठीक है। जो डी बता रहे थे वो बिल्कुल सही है, हम कुछ और दिमाग लगा रहे थे, ठीक है, सॉरी। इसमें उपसर्ग छांटना था, इसमें जो है वो उपसर्ग छांटना था, उपसर्ग, ठीक है ठीक है रोहिणी, हाँ ठीक है ठीक है, तुम लोग होशियार हो, तुम लोग हमसे बहुत ज्यादा होशियार हो, ठीक है, हम पढ़ाना बंद कर दे रहे हैं, ठीक है। <laughs> चलिए आगे बढ़ा जाए। अड़तीस में भी सर एक बार देख लीजिए, अड़तीस तो सब दिखा, हाँ इसमें नहीं है, नहीं धनवासन, ठीक है, निर्वासन नहीं है। आ, अच्छा इसमें भी उपसर्ग छांटना था, सॉरी सॉरी, इसमें भी उपसर्ग छांटना है, सही यार, देखो हम कुछ और सोच रहे हैं, इसमें भी उपसर्ग छांटना था। देखिए निधन वासन, ये संधि विच्छेद हमने बता दिया, और इसमें करा उपसर्ग छांटना है, तो निर होगा, निधन वासन होगा, निर्धन वासन, निर्धन वासन होगा, चौथा है।
निर्धनवासन होगा। ठीक है, चलो अच्छा, दिमाग नहीं काम कर रहा है क्या? चालीस हो गया। अब आते हैं इकतालीसवें में। किसमें आते हैं? इकतालीस। अब देखिए दुरात्मा में कौन सा समास, देखिए दुरात्मा का क्या होगा? दुहधनात्मा होगा। इसका संधि विच्छेद क्या होगा? दुहधनात्मा होगा, दुहधन आत्मा। अब दुरात्मा मतलब क्या है? अब पता होना चाहिए द्वंद्व क्या है। द्वंद्व में दो होने चाहिए थे, नहीं होगा। बहुब्रीहि में अर्थात निकलना चाहिए तो नहीं होगा, है ना। अब देखना है दुह है और आत्मा है, तो बताइए कर्मधारय होगा कि ये कर्मधारय में दो चीजें होती हैं, तुलना की जाती है और विशेषण विशेष्य होता है, है ना। विशेषण विशेष्य होता है, विशेषण विशेष्य होता है। तो चलिए बताइए जल्दी से, जल्दी बताइए फटाक से। अव्ययी भाव बता रहे हैं सब लोग, अव्ययी अव्ययी सब अव्ययी बता रहे हैं, जल्दी से। डी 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 सर ये गलत हो गया है, अव्ययी भाव बता रहे हैं। और सोचो जल्दी से। अभी मैंने बताया, देखो अव्ययी भाव के तीन नियम हैं। पहला नियम क्या है कि शब्द की आवृत्ति होनी चाहिए, शब्द की क्या होनी चाहिए? आवृत्ति होनी चाहिए, या फिर कोई उपसर्ग जुड़ा होना चाहिए, और या तो फिर कोई क्रिया विशेषण जुड़ा होना चाहिए, क्रिया विशेषण जुड़ा होना चाहिए। और कर्मधारय में दो बातें बता चुके हैं। दुरात्मा का मतलब क्या होता है? दुरात्मा का मतलब होता है दुष्ट आत्मा। क्या होता है भैया? दुष्ट आत्मा। आत्मा क्या है? विशेष्य है। दुष्ट क्या है? विशेषण है। दुष्ट क्या है? विशेषण है। और आत्मा क्या है? विशेष्य है। समझे? यहां पर कौन सा समास है? कर्मधारय। यहां पर जो कौन सा समास है? कर्मधारय। ठीक है, बहुत बढ़िया। ये क्या है बच्चे? कर्मधारय है, क्योंकि यहां पर क्या है? विशेषण विशेष। दुष्ट आत्मा, दुरात्मा मतलब दुष्ट आत्मा, समझ में आ गया? दुष्ट आत्मा, तो दुष्ट क्या है? विशेषण है। आत्मा क्या है? विशेष है। अर्थात यहाँ पे क्या है? कर्मधारय है। अव्ययी भाव नहीं होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। आकांक्षा किस शब्द का क्या है? पर्यायवाची। और मनोरथ जो कोई लावे। ठीक है, रिजु का विलोम क्या है? रिजु का हो जाएगा वक्र। रिजु का क्या हो जाएगा? कर्व। कोई ऑप्शन नहीं इसमें, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। ठीक है, ठीक, इसमें कोई ऑप्शन मिल नहीं रहा। रिजु का विलोम वक्र होता है, कर्व होता है, ठीक है। हाँ, इसका बताइए बयालीसवें का। कुटिल नहीं हो सकता, नहीं बेटा कुटिल तो नहीं हो सकता है। जल्दी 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 करो। व्यथा क्यों हो जाएगा इसका? व्यथा क्यों हो जाएगा? मैं अपनी व्यथा सुना रहा हूं, दुख सुना रहा हूं, कैसे हो जाएगा इसका? तो ए होगा ना। ठीक, चलो हाँ ये बता दिया ना कुछ बेटा, इसका समझ नहीं आ रहा। रिजु का विलोम क्या होगा? रिजु का वक्र होता है, कर्व होता है। अभी कुटिल, संकीर्ण, विकर्षण, विसर्जन, अगर फिर भी अगर इसमें लगाना ही है तो कुटिल लगाइए फिर, क्योंकि ये तो बिल्कुल ही नहीं होंगे, ये सारे नहीं होंगे। बात समझ आ रही है? फिर भी अगर आपको लगाना है तो रिजु को कुटिल लगा सकते हो। कुटिल का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा, कुटिल का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा, ठीक है। ये करिएगा। बैठ जाता है मेरा मन कभी कभी, मन कभी कभी मेरा बैठ जाता है, मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है, कभी कभी मेरा मन बैठ जाता है, तो मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है। निपात किसे कहते हैं? जो बल देते कहते हैं ये ठीक ही तो कह रहा है, तो जो ठीक ही तो कह रहा है, तो जो ही शब्द है ये क्या है? निपात है। शब्द में विशेष प्रकार का बल लगाने वाले अवयव है। विलोम की दृष्टि से कौन सा युग्म असंगत है? धृष्ट का विनीत सही है, असंगत छाटना है ना। दे का प्रदेय ये गलत हो गया, ये समानार्थी हो गए, बाकी ये सही है, ये सही है। तो गलत कौन सा जाएगा? दे प्रदेय। तो असंगत छाटना था हमको, तो गलत कौन सा जाएगा? बी वाला, दे प्रदेय। ठीक है, चलिए। प्राणों का अंत करने वाला कौन है? जो प्राणों का अंत कर दे, बताइए। देखो अभी तुम लोग कह रहे थे ना कि सर आ, कम लोग हैं, कम लोग हैं, <laughs> धीमे धीमे सब लोग आ गए। प्राणांतक, अनुज मिश्रा, और सोचिए, बिल्कुल सही, प्राणांतक is the right answer. प्राणांत नहीं होगा, प्राणांतक। जो प्राणों का अंत कर दे वो व्यक्ति कौन है? जो प्राणों का अंत कर दे वो प्राणांतक है, प्राणहीन नहीं है। जिसके अंदर प्राण ही ना होगा वो प्राणहीन हो जाएगा। कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द शुद्ध है? यहाँ पे ट्री नहीं लिखा, यहाँ पे ये गलत है, यहाँ पे गलत है। राष्ट्रीय, जातिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो गंगा जो है वो व्यक्तिवाचक है, गंगा जो है वो व्यक्तिवाचक है, तो बस गंगा नहीं है, गंगा व्यक्तिवाचक है, बाकी सब क्या है? जातिवाचक है, बाकी सब क्या है? जातिवाचक है। ठीक है, अगला लास्ट देखिए, इसमें कह रहा है मिलाना है हमको, मिला लीजिए भाई। यह वही लड़का है, यानी ये कर देते हैं तो निश्चय कर देते हैं, बी हो जाएगा ये। आप, आप क्या होता है? निजवाचक, है ना। फिर कुछ कुछ मतलब अनिश्चयवाचक, और जो मतलब संबंधवाचक, संबंध बताते हैं। तो A A three B one, A three B one और सी है फोर और डी है टू, कौन सा हो जाएगा? ए। कौन सा जाएगा? ए। पच्चीस में से बाईस सही हो गए हैं सर। अच्छा, वो उस पर दिल पे मत लेना, हम कुछ और सोच रहे थे, हम वो विसर्ग संधि सोच रहे थे कि विसर्ग संधि विसर्ग संधि, और उसमें उपसर्ग पूछ रहा था बार बार, मैंने क्वेश्चन नहीं पूछा था। सर जीके में से पच्चीस में से बीस, बहुत बढ़िया, बीस बीस चालीस बयालीस, यानी कि आपके पचास में बयालीस सही हो गए, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया, इससे बढ़िया क्या होगा। ठीक है, आप बताइए ये जो पचास क्वेश्चन हमने आपको कराए हैं इसमें कोई दिक्कत है अभी तक? इसमें इन पचास क्वेश्चन में किसी में भी डाउट हो रहा तो बताओ, इन पचास क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो रहा हो तो बताओ, इन पचास क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो रहा तो बताओ। जैसे जैसे फटाफट से एक बार फिर से देख लो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मुख्य नेता कौन नहीं था पूछा है, कौन नहीं था? तो बिरसा मुंडा नहीं थे और ज्योतिबा राव फूले नहीं थे। इसका आंसर हो जाएगा बी डी ई। क्या हो जाएगा? बी डी ई, चौथा आंसर हो जाएगा इसका। फटाफट से देख लीजिए एक बार फिर से, बी डी ई हो जाएगा। भारत में पाया जाना प्राचीनतम मंदिर कौन सा है? तो बता दिया दशावतार मंदिर, दशावतार मंदिर, इसका आंसर हो जाएगा दशावतार मंदिर। इसके बाद अगला क्वेश्चन, कौन सी भाषाओं का क्रम यू एन ओ में है? अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश, अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पेनिश, ये हो जाएगा। फिर इसके बाद और जल्दी देखिएगा, जिसमें डाउट हो हमारे बताने में वो पूछ लेना, है ना। कौन सी मुगल शैली में है? तो पर्शियन, सिर्फ पर्शियन, भारतीय, पर्शियन और इस्लामिक, ये तीन होती हैं आर्ट एंड कल्चर में, तो इसका पर्शियन है। फिर इसका जो एक ठंडी परत एक गर्म परत, तो क्या है? तापीय प्रतिलोमता, तापीय प्रतिलोमता इसका आंसर है। फिर इसके बाद फिर इसके बाद अगला, उन्हें ना उनके प्राकृतिक संरक्षण से बाहर बहिर्स्थानिक संरक्षण होता है, बहिर्स्थानिक संरक्षण होगा। फिर इसके बाद जलमंडल वाला क्वेश्चन का जल को जल में मिला दो, तो ए का थ्री लगा दो, ए का थ्री लगा दो, आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना दो हज़ार बीस में चलाई गई थी। उत्तर भारत में शीतकाल में होने वाली वर्षा का मुख्य कारण क्या है? तो पश्चिमी विक्षोभ है, पश्चिमी विक्षोभ है। इसके बाद कह रहा है कि मैंगो सावर यानी आम्र वर्षा कहाँ पर होती है? तो यहाँ केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में होती है। एस डी जी कितने थे? सत्रह थे, है ना। और फिर कह रहा है भारत में इसमें से कौन सा भारत का उपग्रह नहीं है? तो ये ऑप्शन में मिसप्रिंट है, इनमें से कुछ भी आंसर लगा दो, चाहे ए लगा दो चाहे बी लगा दो, दोनों आंसर सही हो जाएंगे इसके। बस स्पुतनिक आपका रूस का है, इसको काट देना है। ठीक है, फिर इसके बाद फिर इसके बाद फिर इसके बाद दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार आपको सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व बताना था।
दिल्ली का यहाँ लगा देना है इसमें आंसर। फिर इसके बाद है ना मानव विकास सूचकांक दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से पूछा है, है ना, तो यहाँ पर आपका जो आंसर दो केंद्र शासित प्रदेश में ही आएगा, दिल्ली आएगा, दिल्ली के बाद चंडीगढ़, चंडीगढ़ के बाद गोवा आएगा, है ना, दो हज़ार ग्यारह में। फिर इसका करा क्रिमिनल में कौन कौन सा आएगा, ये दोनों नहीं आएंगे तो ए डी और ई आएगा, ए डी ई ये एक वाला होगा, है ना। करा क्रिमिनल में कौन सा आएगा। इसके बाद ये देखिएगा यहाँ पर इसका आंसर दो आएगा, यहाँ पर इसका आंसर कितना आएगा, दो आएगा। फिर इसके बाद यहाँ पर देखना है इसका जो आंसर है वो कितना है, यहाँ पे ऑर्डिनरी वाला, तो इसका आंसर पहला वाला है, पहला वाला इसका आंसर है पाँच आठ बारह सड़सठ आठ नौ, ये वाला आंसर है। फिर इसका जो आंसर था वो एक सौ उनहत्तर था, इसका जो आंसर था वो कितना था, एक सौ उनहत्तर था। पूरा से आशय कितना था, providing urban amenities in rural areas था, ये वाला हो गया था। इसका प्रधानमंत्री जनधन योजना पूछी गई थी, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह था, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह था। फिर इसका नाटो का मुख्यालय ये सब पूछा गया था, नाटो का लगा दिया बेल्जियम ब्रुसेल्स, ए का लगा दिया चार, तो इसका हो गया आंसर पहला वाला, इसका आंसर हो गया आपका पहला वाला। फिर इसके बाद ए ए पी एस का फुल फॉर्म क्या था, आर्कटिक इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन स्ट्रेटजी, ये वाला इसका आंसर था। फिर इसके बाद यहाँ वाला पूछा गया था, इसका आंसर अट्ठाईस सौ अस्सी है, इसका आंसर कितना है, अट्ठाईस सौ अस्सी है। फिर इसके बाद यहाँ पर आना है, यहाँ पर इसका जो आंसर होगा ये बुनाई काट देना है और ये आपका बैंकिंग काट देना है, तो ए डी और ए सी डी, ए सी डी यानी पहला वाला इसका आंसर था। और फिर इसके बाद फिर इसके बाद ये मोमबत्ती वाला रासायनिक ऊर्जा मिला देना था, ए थ्री हो जाता और ए थ्री हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, बी वन हो जाएगा, तो ए थ्री बी वन से मिला लो, बस जो आंसर मिल जाए वो लगा दो। ए थ्री बी वन कहाँ लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, काम खत्म हो गया, पैसा हजम हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या था, परिमाणवाचक आपको बताना था, तो परिमाणवाचक में आपका मन अनाज हो जाएगा, मन अनाज हो जाएगा। फिर इसके बाद ये गद्यांश था, गद्यांश में पहले वाले का आंसर क्या, स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा नहीं होगी यदि क्या मिल जाए, अपना काम मिल जाए, इसका आंसर ये होगा, है ना। कल का मतलब हो जाएगा भार, कल का मतलब क्या हो जाएगा, भार हो जाएगा। फिर इसके बाद फिर इसके बाद सच्ची ईश्वर की पूजा वाला जो आंसर है वो है मनुष्य पूजा, है ना। फिर इसके बाद अगला जो क्वेश्चन का आंसर ये क्या है, मूर्खों का काम क्या है, आदमियों की तिजारत करना। फिर इसके बाद यहाँ पर जो अगला आंसर होगा कि किसकी प्राप्ति से जीवन का आनंद नहीं मिलता है, सोना चांदी। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, अगला कह रहा है किसके बिना कौशल चिंता व्यर्थ, यानी ये वाला जो आंसर है वो है मजदूरी, ठीक है, ये है इसका आंसर मजदूरी। जहां पर डाउट हो हमको बता देना कि यहाँ पर डाउट है। जीएस का फर्स्ट क्वेश्चन सर एक बार रीड कर लीजिए, जीएस का फर्स्ट क्वेश्चन एक बार रीड कर लें, चलो रख कर पहला ही क्वेश्चन, जीएस का पहला क्वेश्चन क्या है भाई, यार तुम तो और दिमाग खराब कर रहे हो। जीएस का पहला क्वेश्चन रीड कर लें।
अरे भाई कर तो दिया है यार। ज्योतिबा राव फुले नहीं होगा और बिरसा मुंडा नहीं होगा, ए और सी नहीं होंगे, ए और सी नहीं होंगे, ठीक है, ए और सी नहीं होंगे, तो इसका आंसर क्या लगाना है, है ना, बी लगाना है, बी लगाना है, डी लगाना है, ई लगाना है। बी डी ई बताया तो यही है हमने, बी डी ई, ठीक है, हमने कर लिया, अब तुम कर लेना, ठीक है, हमने कर लिया है, आप कर लीजिएगा। चलो अगला क्वेश्चन। और बाकी कहाँ पहुँचे थे? हाँ यहाँ ये सब हो गया था ना, ये सब हो गया था, ये सब हो गया था, ये सब हो गया था, हिंदी वाले में आ गए थे। फिर इसके बाद हाँ ये बैन सुनिया जबते मधुरा वाले, ये विरोधाभास अलंकार है। शब्द का वर्ग अर्थ के आधार पर निकालेंगे। निराशा में कौन सी संधि होगी? तो निराशा, निधनाशा यानी कि विसर्ग होगी। ये निर्वासन में उपसर्ग पूछा है तो निर होगा, निर, ये वाला निर होगा। इसके बाद संज्ञा पदबंध वाला देख लीजिएगा एक बार, हो सकता है यहाँ पे बहुत सारे लोग का गलत हो जाए ये वाला, है ना। संज्ञा में इसका ए का हो जाएगा चार, ए का हो जाएगा चार, तो इसका आंसर हो जाएगा तीन, ये वाला आंसर होगा। पदबंध वाले में सबका आंसर गलत हो सकता है, तो ये वाला देख लीजिएगा, है ना। चलिए आगे देखा जाए अगला, हाँ यहाँ पर ये, ये भी देख लीजिएगा, यहाँ पर भी उपसर्ग पूछा गया था, यहाँ पर भी उपसर्ग पूछा गया था, इसका लगाना है ये, इसका लगाना है ये, है ना, और फिर इसका लगाना है ये, और इसका लगाना है ये, ठीक है। इसको एक बार देख लीजिएगा फिर से, ऐसे लगाना है, इसमें छांट लीजिएगा, यानी ये लास्ट वाला सही होगा इसका, है ना। फिर इसका देख लीजिएगा, मुंह फुलाना अप्रसन्न होना, मुंह फुलाना क्या है भाई, मुंह फुलाना मतलब अप्रसन्न होना, तो कहाँ है रंग जमाना, धाक जमाना, है ना, रूह कांपना, बहुत डरा देना, तो बी का तीन लगा लेना है, ए का टू लगा लेना है, ए टू बी थ्री, ये आपका पहला वाला इसका आंसर हो जाएगा। मैदान मारना, विजय करना, मुंह फुलाना मतलब अप्रसन्न होना, डी का वन, ठीक है। चलिए अगला, हाँ ये बताना है गुणवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है, नहीं है, गुणवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है, बात समझ आ रही है। तो यहाँ पर ये जो हजार लिखा गया है बच्चे, ये जो हजार है ये आपका गुणवाचक सर्वनाम नहीं है, हजार गुणवाचक नहीं है, बाकी सब है। ये हजार, ये हजार इसका आंसर होगा, ठीक है, हजार, क्योंकि ये क्वांटिटी बता रहा है, हजार होगा इसका आंसर। कौन सा समास है किसमें? दुरात्मा में कर्मधारय समास है। आकांक्षा का मनोरथ हो जाएगा, प्राणों का अंत प्राणांतक हो जाएगा, इसका गलत हो जाएगा, दे प्रदे वाला हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला, अगला रिजु का कुटिल हो जाएगा, इसका आ जाएगा राष्ट्रीय, ठीक है। जातिवाचक संज्ञा गंगा, ये व्यक्तिवाचक हो जाएगा। मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है, हैं, ठीक है।
कि कभी कभी मेरा मन बैठ जाता है? बताइएगा। ये दोनों देखिए और बताइए, कभी कभी मेरा मन बैठ जाता है कि मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है, ठीक है। और फिर निपात क्या है, शब्द पर बल देते हैं जो। फिर ये क्या है, ये हमने बता दिया था आपका। आप क्या है, निजवाचक, ए का हो जाएगा तीन, ए का हो जाएगा तीन और यह का हो जाएगा एक, बी का वन, ए तीन, ए हो जाएगा तीन और बी हो जाएगा वन, ए तीन बी वन, ये यानी ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। फिर कुछ अनिश्चय है, सी का हो जाएगा फोर, यानी पहला वाला इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद ये मैथ वैथ आ गई है, मैथ और इंग्लिश है, इसको देख लीजिएगा, है ना। हाँ हजार बेटा संख्यावाची होगा ना, हाँ हजार क्या होगा, संख्यावाची होगा, गुण नहीं होगा, ठीक है। तो इसका पीडीएफ मैं टीचर क्या नाम है टेलीग्राम पर डाल दूंगा, इसका पीडीएफ आप देख लीजिएगा। लास्ट का जो मैंने बताया है वो एग्जैक्टली सही है। अब बताइए कोई किसी को कोई डाउट हो किसी क्वेश्चन में, आप किसी को कोई भी डाउट हो किसी क्वेश्चन में, आदर्श विवेक, कोई भी किसी का प्रकार का डाउट कि सर आपने कोई क्वेश्चन ऐसा बताया जो गलत हो गया हो, जो तुम्हें लग रहा हो, कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो तुमको लग रहा हो गलत है। लाइक कितने हो गए हैं, आठ नौ सौ हज़ार लोग देख रहे हैं, लाइक कितने हैं बताइए, सब लोगों ने लाइक कर दिया है? जल्दी से अभी आठ बजे आप आइएगा, आठ बजे आपके सामने बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है, बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है। चार लाख का परिवार हो गया हम लोगों का, और सबसे बड़ी बात कि जन्मदिन है ना। हाँ ये मैथ वाला है, इसको अब तुम लोग देख लीजिएगा, मैथ और इंग्लिश आपका हम बाद में करा देंगे, ठीक है। मैथ और इंग्लिश एक बार में करा देंगे, उसकी सही पीडीएफ भी आ जाएगी तब तक। और बाकी कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो तुम्हें फंसे तो हमें बता दीजिएगा, वो क्वेश्चन भी करवा दिए जाएंगे, ठीक है। ये आपकी मैथ है, इस प्रकार से आई थी, ठीक, देख लीजिए। अलजबरा के क्वेश्चन थे, घना आपका पहले भी आया था, अभी भी आया है, ठीक है। ये देखिए, ये है नॉर्मल सा प्रश्न आया है, इसमें टाइम एंड वर्क का साथ इसमें क्वेश्चन नहीं आया है क्या, मुझे पता नहीं। फिर ये इंग्लिश वाला आ गया है, मिस स्पेल्ट आ गया है, ये देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए ठीक है, आज के लिए इतना काफ़ी है, thank you very much. और जब इंग्लिश मैथ का करवाना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, कल इंग्लिश मैथ का दोपहर में करवा दूंगा, ठीक है। Thank you. और आठ बजे आपको अभी ज़रूर आना है, बहुत बड़ा सरप्राइज लेके सामने आएंगे आपके सामने। क्वेश्चन नंबर चार बेटा, क्वेश्चन नंबर चार में क्या था, क्वेश्चन नंबर चार में क्या है, ये वाला, इसमें पर्शियन है बेटा, सिर्फ पर्शियन, सिर्फ पर्शियन है, सिर्फ पर्शियन है, सिर्फ पर्शियन है। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर सिर्फ पर्शियन है, अफ्रीकी और यूरोपीय नहीं लाना है आपको, ठीक है। मुगल काल पूछा है, मुगल काल पूछा है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर पर्शियन है सिर्फ। आप बाकी कोई क्वेश्चन में, टेलीग्राम का लिंक बेटा नीचे दिया गया है, मैं अभी भेज दे रहा हूँ, मैं आपको पेपर भेज दूँ क्या, चलिए मैं पेपर भेज देता हूँ आपको, है ना। टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, जो भी मैं पढ़ाता हूँ उसका पीडीएफ मैं आपको देता ही देता हूँ।
S S G Gurukul का टेलीग्राम ये, चलिए पेपर चला गया, पेपर देख लीजिएगा, इंग्लिश और मैथ करने की कोशिश कीजिएगा, वरना मैं कल आपको करवा दूंगा, ठीक है। और जितने हज़ार बच्चे लाइव हैं उन सबसे निवेदन है कि वो आठ बजे अभी आएंगे, उनके लिए सरप्राइज होगा। और नहीं आते हैं तो वीडियो को लाइक करके जाएंगे, और जहां पर कोई क्वेश्चन दिक्कत हो वो बताएंगे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, पैंतालीस है कहाँ पैंतालीस। निपात किसे कहते हैं? ये निपात है ना, शब्द में विशेष प्रकार का बल लगाने वाले अव्यय हैं। जैसे मैं कहना उसने ठीक ही तो कहा है, उसने ठीक ही तो कहा है, तो जो ही तो है ना, ठीक ही है ना, उसने ही तो कहा था, तो जो ही लगाया है ना, यही वो अव्यय है, इसी को निपात कहते हैं। शब्द में विशेष प्रकार का बल लाने वाले अव्यय। और कोई क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, विकास बाबू बेटा बता दिया, पैंतालीस का तीन होगा, तीन। जैसा ड्राइवर का पेपर बना था, मैथ का जो क्वेश्चन है, जो मैथ का पेपर बन रहा है वो एडवांस लेवल पे थोड़ा सा ज़्यादा बन रहा है और कैलकुलेटिव बन रहा है। बस ये बात याद रखिए, मैथ का जो पोर्शन बन रहा है वो कैलकुलेटिव बन रहा है। अच्छा एक और बात कि पिछले वाले स्टेनो के पेपर में और ग्रुप सी के पेपर में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पूछी गई थी, लेकिन इस बार के पेपर में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपकी नहीं पूछी जा रही, लेकिन फिर भी मैंने पढ़वा दिया है, फिर भी मैंने पढ़वा दिया है, है ना, कि तुम लोग पढ़ लेना, ठीक है। बताइए और कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो तुम्हें लग रहा हो डाउट में हो, कोई ऐसा क्वेश्चन अब भी जो लग रहा हो जो तुम्हें डाउट में हो, बताइए। कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो तुम्हें डाउट में लग रहा हो बच्चे? नहीं ना? पक्की बात। तो चलिए धन्यवाद, नमस्कार, और सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाइएगा, सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पहली इन्फॉर्मेशन मैं ही देता हूँ हर चीज़ की आपको, जो बच्चे नए हैं, ठीक है ना। और अगर कोई दिक्कत हो, कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो हमसे जरूर पूछिएगा, मैं बिल्कुल बताऊंगा। सर टेलीग्राम ज्वाइन नहीं हो रहा है क्या? भाई टेलीग्राम में सर्च कर लो S S G Gurukul, Telegram search कर लो। एक और बात, ऐप में आपको बहुत सारी नोट्स प्रदान कर दिए गए हैं, एस एस जी गुरुकुल के ऐप में बहुत सारे पी डी एफ नोट्स प्रदान कर दिए गए हैं। और आठ बजे इतना बड़ा धमाका के साथ मैं आपके सामने आ रहा हूँ, मज़ा ही आ जाएगी आपको, ठीक है। Thank you.